सागर स्मार्ट सिटी द्वारा जिला स्पताल परिसर में बनवाये गए OBT रजिस्ट्रेशन एवं वेटिंग लोबी का लोकारपण सुमवार को मंत्री भूपेंदसी ने किया इस मौगे पर सांसद राज बहादूर सेहिं विथा एक शैलेंदर जैन और भाजपा जिला ध्यक्षित गौरफ सिरोचिया भी मौजूद रहे इस दोरान मंत्री भूपेंदसी ने कहा कि शहर के साथ पूरे प्रदेश में स्वास सुविधाएं बढ़ाने के लिए निरंदर प्रयास किये जा रहे हैं इसी तार्तम्य में सागर स्मार्ट सिटी द्वारा 49 लाख की लागस से जिला अस्पताल परिसर में बनवाए गए OPD रजिस्ट्रेशन एवां बेटिंग लॉबी का लोकारपन किया जा रहा है जिसे मरीज़ और उनके परिजनों के लिए सुविधाएं बढ़ेंगी उन्होंने कहा कि मुखी मंत्री शिवरास सिंग चोहा ने हमारी शहर को मेडिकल कॉलेज दिया जो धीरे धीरे अपने स्वरूप में आ रहा है उन्होंने बताए कि जब उन्देल खंड मेडिकल कॉलेज के मानिता बार बार एंसी आई लटका रहे थी तब मैं सांसत था मेरे आगरह पर प्रदेश के सभी सांसतों ने दिल्ली में एंसी आई के सामने धर्ना दिया उसके बाद स्वर्गी अरुण जेटली के सहयोग से मानिता मिली थी मंद्री भूपेंद्र से ही ने कहा कि विधाईक शैलेंद्र चैन लगतार मेडिकल कॉलेज की व्यवस्थाओं का नेरिक्षन करते हैं और खामियों को दूर कराते हैं जिससे लोगों को आसानी से सुविधाएं मिल सके हम सब मिलकर यहां अन्य सुविधाएं डॉक्टर्स और स्टाफ बढ़ा रहे हैं कि वहाँ अच्छा इजिस्टीशन का उप्टे खोल सके हैं तिर्वारा उसका लुकारपन मानी अतिधियों के तर्कम्रों से हुआ और अब कारिकरम को आगे बढ़ाते हुए मतिधियों के सम्मान के एकरम को यहां प्राप्त करनना चाहेंगी कारिकरम के मुक्तिधि इससे लोगों को शुबदाएं बढ़ेंगी सुबदाएं मिलेगी सागर में लेडिकल सुबदाओं के लिए हम लोग लगातार प्रयास करते रहे हैं और जब मत प्रदेश में भारती जन्ता पार्टी की सरकार बनी मानी सुराज सिंग्जी मुक्वंति बने उस समय हम सब लोगों ने उनको सागर बुलाया था और हम लोगों ने कहा था कि हमारे बुलेल खंड की एक ही मांग है और वो सागर में मेडिकल कॉलेज उस समय मानी मुक्वंति जी ने मेडिकल कॉलेज की भोश्रां की लगवख पांसो कड़ोर की लागत से मेडिकल कालेज बना उसका नाम भी हम लोगों ने बुलेल खंड मेडिकल कालेज रखा चुकि हमारे बुलेल खंड का ये मुख्याला है और मेडिकल कालेज धीरे धीरे अपने सरूप में आ रहा है सुरू मैं जब मैं सांसर था उस समय मेडिकल कालेज की मानता को लेकर काफी दिक्कते आए और उस समय जो MCI के चेर्मेन थे वो मानता में काफी दिक्कत कर रहे थे मैं उस समय सांसर था और हम लोगों ने सभी मद्प्रदेश के इतने सांसर थे मैंने सबसे आगरे किया कि हम लोगों को MCI दफ्तर पर दिल्ली में धरना देना है और हमारे सभी मद्प्रदेश के सांसर और मैं हम लोग वहां MCI आफिस गए और MCI आफिस के बाहर हम लोगों ने धरना दिया और धर्णा भी इतना प्रोभादी था कि हम लोगों ने एक हमारे सांसद में से पेशेंट बना के उनको ग्रिप लगा कि वहां सामने लिखाया तो इस टाइपना मैसेज गया दिल्ली का पूरा मीडिया था और फिर वो जो MCI के उस समय चेर्मेन थे उनने कुछ लोगों को एक रोच किया कि इन लोगों से बातचीख करो मैं मानता देने को तयार हूँ और इस तरह से हमारे मेडिकल कालेज को समय मानता मिली और वो मानता भी जो मिली उसके तीछे स्वरगी अरुन जिता है और इसलिए दिक्कते आई थी पर अब मेडिकल कालेज बहुत अच्छा चल रहा है और हमारे सैलन जी तो लगबग हरी दिन मेडिकल कालेज दिश्टेट हास्पिटल आते हैं तो वो भी डाक्टरी जैसे हो गया है बहुत ध्यान देते हैं और देना भी चाहिए हमारा मेडिकल कालेज जो है उसमें अभी भी बहुत काम करने की आवश्यक्ता है हम लोग समय समय पे बैठेंगे और बैठकर मेडिकल कालेज जो हो रहे हैं और जो आवश्यक्ता है चाहे वो डाक्टर्स हों प्रुहेशर हों जो भी हो वो विवस्ता है हम लोग लगातार कर रहे हैं सेलन जी भी लगातार इस बात को जदान सबाब में भी बाकी जगे भी मंत्रियों से भी मुक्वंती से भी सबसे बात करते रहते हैं और हम सब लोग मिल की इस बात का प्रयास कर रहे हैं कि हमारा medical college एक अच्छा medical college के रूप में हो जाए और वो धीर धीर स्वरूप में आरा समय लगता है दूसरा हमारे प्रदेश के और देश के अंदर medical की facility बड़े है medical की सुगदाएं बड़े है और इसके लिए जरूरी है कि नए नए medical college खुले और मैं माननी प्रदानमंत्री स्री नरेंद मोदी जी का धनवाद करूँगा कि भारत सरकार ने ये निड़ने लिया है कि हमारे देश के प्रतेक लोकसवा छेत्र में एक medical college भारत सरकार खुलेगी और वो medical college खुले से हमारे यहां doctors की संध्या बढ़ेगी और doctors की संध्या बढ़ेगी तो हमारे यहां अच्छी medical facility वो पाएगी अभी doctors की जो कमी है वो कमी इससे कम होगी और इसलिए पूरे देश में नए-नए medical college खुल रहे हैं मद्द प्रदेश में हमारी पिछली 15 साल की सरकार में और पिछले अभी 7.5 साल की सरकार में हम लोगोंने लगभग मद्द प्रदेश में 18 medical college खुले हैं तो यह medical college भी यहां पर भी यह doctors निकल रहे हैं और मैं यह मान के चलता हूँ कि आने वाले 15 वर्सों में हमारे यह जो doctors नर्सिस का जो gap है वो gap समाथ हो जाएगा और लोगों को और अच्छी स्वास्त सुब्दा मिल सकेगी बीच में यह corona का दोर आया था और उस corona के दोर में हमारे doctors, nurses, corona volunteers सब लोगों ने बहुत अच्छा काम किया है मैं सभी लोगों को अपनी वर से बहुत तो धनवाद भी करता हूँ सुब कामनाय भी देता है तो यह हम सब सागर वाशियों के लिए भी सौभागी की बात है कि सागर का पूरा काया कल्प करने का जो दरण निश्णाएं आपने किया और लगातार सागर में जो विकास के कारे आपको दिख रहे है ऐसे हम सब के नेता आधनिये भूपेंसींजे हम सब के बीच में उपस्ते थे तालिया बजा के लिए सागर से विश्णो सोनी के रपर्ट